गणेश चतुर्थी की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। हमारी बिल्डिंग में भी गणेश भगवान पधार चुके हैं, बाजे गाजे के साथ उनका स्वागत हुआ है। सभी लोग आनंदित हैं और 10 दिन तक ये उत्सव अनवरत जारी रहेगा। महाराष्ट्र में गणेशोत्सव बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। तो मेरी बिल्डिंग में भी कुछ लोगों के घरों में गणेश जी पधारे हुए हैं और यहाँ पर सामूहिक रूप से भी गणेशोत्सव मनाते हैं। इसमें बहुत बड़ी बड़ी मूर्तियाँ भी गणेश जी की बैठाई जाती हैं और लगातार पूजा अर्चना की जाती है। फिर अनंत चतुर्दशी को भगवान का विसर्जन किया जाता है। तो गणेश चतुर्थी में इस बार महिलाओं का भी बहुत बढ़िया बैंड बाजा मेरी बिल्डिंग में आया है और अब महिलाओं की भागीदारी भी हर जगह बराबर की रहती है। तो ऐसे में मैं कैसे पीछे रह सकती हूँ, मुझे भी भगवान गणेश का प्रसाद बनाना है और मैं आज ऐसा प्रसाद बनाकर दिखाऊंगी जो मोदक नहीं है लेकिन मोदक के स्वाद वाला प्रसाद है। और इसको बना करके एक बार अगर रख लेंगे तो 10 दिन तक इस प्रसाद को बांटा जा सकता है। तो चलिए इस स्वादिष्ट प्रसाद की रेसिपी को मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है पोहा और ये मैंने ले लिया है देसी घी। कुछ चीज़ें हम लगा लेते हैं। ये हमने काजू, बादाम और पंपकिन सीड, गुड़ और नारियल ले लिया है। नारियल के बारीक टुकड़े कर लिए हैं। ये सभी चीज़ें बराबर बराबर हैं, यानी कि 100-100 ग्राम सारे ड्राई फ्रूट हैं और 200 ग्राम गुड़ है और जितना सारे ड्राई फ्रूट हैं उसका दुगना हमें पोहा ले लेना है। तो ये पोहा हमने पहले ही साफ़ कर लिया है। ये मोटा वाला पोहा है, आप चाहें तो नायलॉन पोहा यानी कि बारीक वाला पोहा भी ले सकते हैं। तो ये देखिए सामग्री बस इतनी ही है, बनाने का तरीका बहुत सिंपल है। तो फ्रेंड अगर आप इस तरह से बना लेंगे तो ये प्रसाद की सेल्फ लाइफ दो महीने से भी ज़्यादा होती है। पारंपरिक तरीके से तो ये प्रसाद गुड़ का ही बनाया जाता है। महाराष्ट्र में गुड़ से ही भोग बनाते हैं। तो यहाँ पर हमने गुड़ को बारीक बारीक कट कर लिया है। ये 250 ग्राम गुड़ है। इसको हम बिल्कुल बारीक काट लेंगे जिससे कि इसको पिघलाने में हमें दिक्कत ना आए। तो महाराष्ट्रियन और साउथ की फैमिली में ये वाला प्रसाद भी भोग में लगाया जाता है। ये मोदक के स्वाद वाला प्रसाद है। तो चलिए फटाफट मैं बनाना शुरू करती हूँ। गुड़ को हमने बारीक कट कर लिया है, कढ़ाई चढ़ा देते हैं और अब हम डाल देते हैं एक बड़ी चम्मच भर के देसी घी। देसी घी का ही सारा प्रसाद हमें बनाना होता है। तो घी को हमने थोड़ा सा पिघला लिया और अब हम इसमें पोहे को भूनेंगे। तो ये हमने पोहा ले लिया है। ये जितने सारे ड्राई फ्रूट हैं उसका दुगना आप पोहा ले लें, अंदाज से ले लें या किसी कटोरी से माप के ले लें। और इसको बिल्कुल थोड़ा सा भूनना है, बहुत ज़्यादा कलर चेंज होने तक नहीं भूनना है, बस दो या तीन मिनट और पोहा भून करके तैयार हो जाएगा। तो जैसे ही पोहा भुन जाए इसको हम दूसरी थाली में निकाल लेते हैं।
तो ये देखिए, पोहे का कलर भी चेंज नहीं हुआ है, बस इसकी नमी निकल गई है और हल्का सा भुना है। कढ़ाई को हमने खाली कर लिया है, वापस चढ़ा देते हैं। फिर से हम एक चम्मच घी डाल देते हैं। तो अब हमने जो भी ड्राई फ्रूट लिए थे, इनको हमने बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया था, तो इन्हें डालकर भूनेंगे। तो ये हमने बादाम एक कटोरी काट करके रख लिए थे, ये एक कटोरी काजू हैं, इनको भी डाल देते हैं। और ये पंपकिन सीड है, ये आधी कटोरी से थोड़े कम है, इनको भी डाल देते हैं। और धीमी आंच पर हमें हल्का सा भून लेना है। तो ये सारे ड्राई फ्रूट एक ही शेप और साइज के हैं, इसीलिए हमने सब एक साथ डाल दिए हैं। अब ये ज़रा से भुनेंगे दो या तीन मिनट, उसी में हम नारियल डाल देंगे। नारियल को भी हमने कद्दूकस में जो चपटी वाली चिप्स कटने वाली ब्लेड होती है, उस ब्लेड से कट किया है, तो ये बिल्कुल बारीक कटे हैं। तो नारियल को भी हम साथ में भून लेते हैं। अगर आप चाहें तो नारियल को कद्दूकस भी कर सकते हैं, लेकिन हमने सारे ड्राई फ्रूट को टुकड़ों में तोड़ा है, तो इसलिए हमने नारियल को भी कद्दूकस नहीं किया है, चिप्स की तरह छोटा-छोटा क्रश कर लिया है। तो ये देखिए, बस इतनी ही देर में बहुत अच्छे ड्राई फ्रूट भुन गए हैं। इतना ही हमें भूनना है, इनमें तेल ना निकलने पाए और ना ही ये जलने पाए। तो ये देखिए, ड्राई फ्रूट बिल्कुल भुन करके तैयार है, हल्की सी खुशबू आने लगी है। तो बस इसी स्टेज पर हम गैस को बंद कर देते हैं। तो ये देखिए, गैस हमने बंद कर दी है। कढ़ाई अभी भी गर्म है, तो थोड़ी देर हम और चलाएंगे और भाप को निकल जाने देंगे। तो अब ये भुने हुए ड्राई फ्रूट को हम इसी पोहे में डाल देते हैं। पोहे को भी हमने घी से ही भूना था और ड्राई फ्रूट को भी हमने घी से ही भूना था। तो इन पोहे को अब हम साइड में रखते हैं और कढ़ाई को फिर से चढ़ा देते हैं। फिर से एक चम्मच देसी घी डाल देते हैं, पिघला लेते हैं। और अब जो हमने गुड़ को बारीक बारीक काट करके रखा हुआ था, इसको भी डाल देते हैं। फ्लेम हमने स्लो कर दिया है, पानी नहीं डालेंगे और ऐसे ही हम चलाते हुए गुड़ को पिघलाएंगे। दो तीन मिनट में गुड़ पिघल जाएगा, ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। तो जितना हम बारीक गुड़ कट करेंगे उतनी ही जल्दी ये पिघल जाएगा, नहीं तो इसमें थोड़ा सा पानी आपको डालना पड़ सकता है। तो ये देखिए, पिघलने लगा है गुड़। इसमें गुठलियाँ भी नहीं पड़ पाई हैं क्योंकि बिल्कुल हमने बारीक बारीक काटा था। और ये देखिए, बहुत ज़्यादा हमको ना इसको पकाना है ना ही कोई गोटी लेनी है, बस ये पूरी तरह से पिघल जाए उतना ही गुड़ को हमको पकाना है। तो बबल्स उठने लगे हैं गुड़ में, पूरी तरह से पिघल गया है। इसी स्टेज पर हम सारे ड्राई फ्रूट को डाल देते हैं। ड्राई फ्रूट के साथ जो पोहे हैं इसके साथ ही डालेंगे। अगर आप इसमें मूंगफली के दाने मिलाने चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। उनको भी रोस्ट कर लीजिए और इस स्टेज पर हम गैस को बंद कर देते हैं। गुड़ पिघला हुआ है इसलिए हमने गैस को बंद कर दिया है। अब हम बहुत अच्छी तरह से सारे पोहे और ड्राई फ्रूट को गुड़ में मिला लेते हैं।
तो ये देखिए, फ्लेम इस समय बंद है। पिघले हुए गुड़ में सारे ड्राई फ्रूट को डाल करके बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे, जिससे कि गुड़ सभी ड्राई फ्रूट और पोहे में बराबर से कोट हो सके। तो ये आराम से कोट हो जाएगा, आपको बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगेगी। ये देखिए, और अब ये थोड़ा सा ठंडा भी हो गया है तो मैं नीचे उतार करके रख लेती हूँ, जिससे कि मेरा काम थोड़ा सा आसान हो जाए। और अब बहुत अच्छे से मैं मिला देती हूँ। तो ये देखिए कितना बढ़िया गुड़ मिल गया है। और ये बिल्कुल सही मात्रा है कि जितने ड्राई फ्रूट हैं उसका बराबर का आप गुड़ ले लीजिए और आराम से सारे कोट हो जाएंगे। ये देखिए, ये बहुत ज़्यादा चिपचिपे भी नहीं हैं और बहुत ज़्यादा खिले खिले भी नहीं हैं। तो अब हम डाल देते हैं एक छोटी चम्मच भर के सौंठ का पाउडर, यानी कि ड्राई अदरक का पाउडर। और ये आधा छोटा चम्मच हमने इलायची का पाउडर डाल दिया है। अब इन दोनों को बहुत अच्छे से प्रसाद में मिला लेते हैं। फ्रेंड, इस प्रसाद को अगर आप नॉर्मल कभी भी टाइम में बना करके रख लेंगे तो भगवान के भोग के लिए ये बहुत अच्छा प्रसाद है। कभी-कभी महिलाएं बना करके कुछ प्रसाद ऐसा रख लेती हैं, जैसे कि बर्फ़ी है, लड्डू है, तो आप इस प्रसाद को भी बना करके रख सकते हैं भगवान का भोग लगाने के लिए। किसी-किसी घर में दोनों टाइम भगवान का भोग लगाया जाता है, तो जब फटाफट प्रसाद ना बन सके तो ऐसे में ऐसे प्रसाद को बना करके रख लिया जाता है। तो ये प्रसाद पूरी तरह से तैयार है, लेकिन अभी हम इसमें एक सीक्रेट और डालेंगे, जिससे कि ये प्रसाद का स्वाद गजब का हो जाएगा। तो अब मैं ले रही हूँ दो टेबल स्पून हनी। ये शुद्ध हनी है, इसको हमने ले लिया है और पूरे प्रसाद में बहुत अच्छे से डाल देते हैं फैला करके और बहुत अच्छे से मिला देते हैं। तो हनी से प्रसाद का स्वाद बहुत अच्छा हो जाता है और इसका मॉइस्चर भी बढ़ जाता है। ये बिल्कुल ड्राई प्रसाद है, जिससे कि ये ज़्यादा समय तक चल सके। दस दिन जिसके घर में गणेश उत्सव मनाया जाता है उसके यहाँ ये प्रसाद ज़रूर बनाकर रख लिया जाता है। साथ साथ में दूसरे भी प्रसाद होते हैं। तो ये फ्रेंड मैंने मोदक के स्वाद वाला प्रसाद बनाया है। इसमें पोहा पड़ा है तो पोहे की वजह से मोदक का स्वाद आएगा। सारे ड्राई फ्रूट पड़े हैं, गुड़ पड़ा है, इलायची, सौंठ, हर चीज़ ऐसी पड़ी है जो मोदक में डाली जाती है। तो इस प्रसाद को हम वापस इसी बरनी में भर लेते हैं, लेकिन अब ये प्रसाद बहुत सारा है, कुछ को मैं बाउल में रख लूँगी और इसका मैं गणेश जी को भोग लगाऊंगी और अपने फ्रेंड के घर में भी इसी प्रसाद को लेकर जाऊंगी भगवान के भोग के लिए। तो फ्रेंड, इस तरह से आप भी भगवान गणेश के प्रसाद को बनाकर रख लीजिए। बिल्कुल सिंपल है, कोई भी मेहनत नहीं पड़ेगी और लंबे समय तक चलने वाला ये प्रसाद है। तो ये देखिए प्रसाद रेडी हो गया है। आपको कैसा लगा? अगर आपको पसंद आया हो तो मुझे लाइक, कमेंट और शेयर करें।
और घर आए हुए मेहमानों को इस तरह से थोड़ा सा प्रसाद कटोरे में रखकर वितरित करें। खुद भी परिवार सहित प्रसाद को ग्रहण करें और गणेश चतुर्थी की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं हों। गणेश जी की कृपा आप पर बनी रहे। ऐसी शुभकामना के साथ आपसे विदा लेती हूँ। बहुत बहुत नमस्कार।